कावूली मैया तरा लाला निकत बोलू सोलाई दे अरो तोंपे तो डशी यो करिया ना बाग बिन फूलले न आयो शोरी मोई ताव कों तून आयो लाला मैं ये समल आई दे अरो तोंपे तो डशी यो करिया ना तुम्म बिना मां को जाओंगी किना हरो किना को जाओंगी किना को जाओंगी पूनम मैं ये समझाए दे पूनम मैं ये समझाए दे तो मैं तो डशी हो करिया ना आज लास कोले के परिघट पे पहुंची तो अरिशन बोले कौन है अरे रात में भी नहीं सोने देते कौन आया है मैं ये तारा ने जवाब दियो मैं महराज आपकी पत्नी हूँ कौन पत्नी माराज तारा कौन तारा माराज आप मुझे नहीं जानते मैं आपकी पत्री राजा बोले याद रिस्टेदारी मत निकाल चली आ से बोले यहां रस्तेदारी मत निकाल मेंसे भी नहीं जानता इसे ले जा उठाए यहां से और ले जा तारा बोली आप कैसी बाते करते हो माराज अगर यहां आप रहते हो तो इसका मतलब यह थोड़ी यहां पैसे भूल या हरिशंद्र बोले मुझे यहां ग्यान मत दे मुझे तेरे ग्यान की जरूवत नहीं है तूस दिन की याद कर जिस दिन तुने मुझे गढ़ा नहीं उठवाया था पहां तेरा धनम था और आज मेरा धरम है मैं बिना करका टका लिये हुए लास नहीं चलने दूँगा महिया तारा ने माराज एक बात याद रिखना चाहि कितना भी सत्ती और धरम हो लिकिन जब बेटा की लास सामने पड़ी हो ना तो सब बाप को कोई समाल नहीं सकता राजा हरिशंद्र थोड़ी देर एक लाएं बेहोस है गए